राधे राधे फ्रेंड्स तो आज हम बनाएँगे बची हुई रोटियों से बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार ब्रेकफास्ट। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। राधे राधे फ्रेंड्स।
तो मेरे पास यहाँ कुछ रोटियाँ बच गई थी तो अभी इनको हम अच्छे से टुकड़े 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 कर लेंगे और उसके बाद मिक्सर ग्राइंडर में इनको अच्छे से पीस लेंगे। ज़्यादा फाइन पाउडर नहीं बनाना है और ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है। इसको दरदरा ही रखना है, ज़्यादा महीन नहीं करना है। तो मैंने इसको अच्छे से पीस लिया है, एकदम दरदरा कर लिया है। तो इसी तरीके से बची हुई रोटियों को भी पीस लेंगे। तो गाइस ये बहुत ही खाने में यमी लगती है। अगर आपके बच्चे नखरे करते हैं ना खाना खाने में तो इस तरीके से उनको खिलाना तो उनको पता ही नहीं चलेगा कि हम रोटी खा रहे हैं या कुछ और। तो मैंने सारी इसे पीस लिया। अभी इनको हम सब्जियों के साथ में फ्राई करेंगे। आप अपनी मन पसंद जितनी भी आपके पास सारी सब्जियाँ हैं ना, वो सारी सब्जियाँ ले लेना। उसके बाद मैंने कढ़ाई में किया है ऑयल गरम और डाल दिया है राई और कटे हुए प्याज डाल दिए हैं, कटी हुई कैरेट डाल दी है, कटे हुए शिमला मिर्च डाल दिए हैं और मैंने डाल दिया है यहाँ पे टमाटो। तो गाइस आपके पास जितनी भी सब्जियाँ ना, सारी भर भर के डाल दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बच्चे शौक से खाएँगे। तो अभी सारी सब्जियों को कर देंगे mix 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 and then हम डालेंगे इसमें सारे मसाले। तो ज़्यादा मसाले हम ऐड नहीं करेंगे, थोड़े थोड़े सारे मसाले ऐड करेंगे। तो मैंने आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया और थोड़ा सा एक्स्ट्रा टेस्ट बढ़ाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है मैगी मसाला। और लेंगे हम नमक। नमक ज़्यादा यूज़ नहीं करना है क्योंकि रोटियों में भी नमक होता है, इसलिए थोड़ा सा ही नमक आपको यूज़ करना है। तो सारे मसाले मिक्स हो गए हैं और अभी हम अपने इसमें पिसी हुई रोटियों को भी डाल देंगे इस तरीके से और इनको करेंगे अच्छे से हम मिक्स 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 इस तरीके से उसको मिक्स करते जाएँगे। और अभी हमारी रोटियाँ एकदम सारी मिक्स हो गई हैं। अभी डाल देते हैं हम हरा धनिया। हरा धनिया को मिक्स कर देते हैं और अभी हो गई है रोटी रेडी। तो गैस कर देते हैं ऑफ और इसको कर देते हैं सर्व। तो गाइस कोई कह सकता है कि रोटियों से बना हुआ एकदम खिला खिला कितना टेस्टी लग रहा है। तो एक बार इस रेसिपी को घर पर ट्राई ज़रूर करना और वीडियो कैसा लगा आपको ज़रूर बताना। Thank you for watching. Bye bye. Radhe Radhe. Like share and subscribe. Take care. Radhe Radhe.